सबसे पहले आपने क्या करना है कि ये देखिए, ये विंडोज़ का बटन है आपका, यहाँ पे आपने लगाना है G P E D D I T dot M S C M S C. उसके बाद में आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपने क्या करना है, यहाँ पे आप इसको थोड़ा सा खींचेंगे और आपके पास में एडमिनिस्ट्रेटर सेटिंग आ जाती है। यहाँ पे यहाँ पे आपने Windows Defender पे जाना है और Windows Defender के बाद में आपने क्या करना है, यहाँ पे आपका एक आता है Windows Defender, ये देखिए यहाँ पे आप फिर नीचे जाओगे, जाने के बाद आप यहाँ पे आगे डबल क्लिक करके यहाँ पे इनेबल और डिसेबल होता है। इस पे आपने क्या करना है, जब आप इस पे इनेबल कर देते हो, इस पे लिखा हुआ है this policy setting turn off Windows Defender, यानी कि if you are enable this policy setting, अगर आप इस पॉलिसी सेटिंग को इनेबल करते हैं यानी कि शुरू करते हैं, Windows Defender does not run, Windows Defender run नहीं करेगा और आपका सिस्टम भी स्कैन नहीं करेगा। And computer are not scan for the malware, और आपका सिस्टम भी स्कैन नहीं करेगा। इसका ये मतलब है पोटेंशियली अनवांटेड सॉफ्टवेयर, जो कि अनवांटेड सॉफ्टवेयर है उनको भी प्रोटेक्ट करेगा। If you are disabled don't configure the policy setting by default Windows Defender run. अगर आप करना चाहते हैं तो उसके लिए नॉट कॉन्फ़िगरेशन पे आप क्लिक कर सकते हैं। तो इसके बाद में आपको क्या करना है, सिंपली इसको अप्लाई कर देना है, यहाँ से यहाँ पे इस क्लिक पे अप्लाई कर देना है और ओके कर देना है। ओके करने के बाद में आपने क्या करना है, सिंपली इसको फिनिश कर देना है। जब आप इसको फिनिश कर देंगे मालवेयर यानी कि, तो आपका मालवेयर ऑटोमेटिक रन नहीं करेगा। तो दोस्तों इस तरह की जानकारी से क्या होगा आप लोगों को कि ये फ़ायदा मिलेगा आपको इस जानकारी से कि आपके विंडोज़ में जो भी प्रॉब्लम अभी तक आ रही है और मालवेयर की वजह से सिस्टम स्लो हो गया, क्योंकि दोस्तों आजकल ऐसा होता है कि ईडीएस पे जो भी हम सिस्टम स्कैनिंग वगैरह कर रहे हैं या कि जो ना बड़ी एचडी फॉर्मेट में मूवी बना रहे हैं तो उसमें ये प्रॉब्लम आना लाजमी है, क्योंकि ज़्यादातर एट और नाइन सॉफ्टवेयर ईडीएस वो आजकल जो है नाइन सॉफ्टवेयर के लिए Windows 10 ही यूज हो रहा है। तो दोस्तों आगे मैं आपको बताऊंगा और भी चीज़ों के बारे में। So please keep watching my tutorial on the YouTube channel और Windows Defender की सेटिंग करना मत भूलिएगा अगर आप अपने सिस्टम को फास्ट रखना चाहते हैं। तो दोस्तों टेक केयर, गुड बाय।